Hello friends, gavran Tadka recipe में मैं वर्षा येवले आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज हम बनाने वाले हैं 10 मिनट में तैयार करने वाली दूध की एक बहुत ही टेस्टी मिठाई की रेसिपी। तो चले फिर रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ का ग्लास दूध लिया है, जिसमें हम 10-10 वाले milk powder के पैकेट तीन ऐड करने वाले हैं और milk powder के साथ हम इसमें शुगर भी डालने वाले हैं। Milk powder और शुगर हमें अच्छे से ये दूध में मिक्स करके लेनी है। यहाँ पे आप शुगर का इस्तेमाल आपके हिसाब से कर लीजिएगा, कितनी आपको शुगर पसंद है। यहाँ पे मैंने शुगर और Milk powder दोनों भी डाल दिया है और अच्छे से हमें शुगर और Milk powder को मिक्स करके लेना है। यहाँ पे मैंने शुगर और Milk powder मिक्स कर ली है, तो उसमें मैंने आधा चम्मच vilayachi powder और थोड़ा सा Food colour डाला है और इन दोनों को अच्छे से हमें मिक्स करके लेना है। और यहाँ पे हमारी यहाँ पे हमारी इंस्टेंट rabdi तैयार हो चुकी है। अब इस rabdi को हम साइड में रख देते हैं और अगली प्रोसेस मिठाई की कर लेते हैं। तो अब यहाँ पे मैंने लिए है ब्रेड। तो ब्रेड को हमें ना पहले क्या करना है, बेलना है। तो आप देख सकते हो मैंने किस तरह से बेला है। अब एक मीडियम साइज की कटोरी लेंगे और कटोरी की सहायता से हम उसमें गोल बना कर लेंगे। आप देख सकते हो किस तरह से मैंने ये ब्रेड कट कर लिया है। तो बाकी के ब्रेड भी इस तरह से करके लेंगे। तो अब क्या करेंगे हम, तो यहाँ पे मैंने लिया है दस वाला milk powder का एक पैकेट और यहाँ पे मैंने शुगर सिरप तैयार किया था, तो उसमें से दो चम्मच इस milk powder में शुगर सिरप डालेंगे और milk powder के साथ मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये शुगर सिरप डाल के milk powder मिक्स कर ली है। आप देख सकते हो कि किस तरह से मैंने यहाँ पे ये milk powder मिक्स कर ली है। बिल्कुल हमारी ये जो milk powder है ना, मावे जैसी तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हो बहुत ही मस्त। तो यहाँ पे मैंने ये milk powder का बैटर तैयार किया है। जो हमने ब्रेड कट कर ली है ना, उसके ऊपर हमें इस मैंने जैसी milk powder लगाई है ना, बिल्कुल उसी तरह से हमें लगा कर लेनी है। और दूसरा ब्रेड उसके ऊपर रख के जिस तरह से मैंने पैक किया है बिल्कुल वैसे कर लेना है। बाकी के ब्रेड हम इसी तरह से बना कर लेंगे। ये जो हमने milk powder तैयार की है ना, इस तरह बिल्कुल मावे जैसी लगती है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। तो इस तरह से हम बाकी के ब्रेड भी बना कर लेंगे। अब जो हमने ब्रेड के स्लाइस तैयार कर लिए थे तो इस डिश में हम रख देते हैं। यहाँ पे मैंने दो तरह के डिश लिए हैं, तो उसमें एक में मैंने दो रखे हैं, एक में मैंने एक रखा है। जिस टाइम आपको खाना हो उस टाइम ये तैयार कर सकते हो, नहीं तो पहले से ही तैयार करके रख सकते हो। नहीं इसके ऊपर जो हमने अब इंस्टेंट तरीके से रबड़ी बनाई थी वो रख देते हैं। तुरंत ही आपको खाना हो तो बहुत ही बेस्ट तरीका है। आप इस तरह से ब्रेड के स्लाइस बना के रखें और जो हमने ये रबड़ी तैयार की है उसके ऊपर डालनी है और ऊपर से गार्निश करना है Dry food से। तो ये इंस्टेंट खाने में तो बहुत अच्छी लगती है। अब त्यौहार तो आ रहे हैं, आप इस रक्षाबंधन के बंधन पे भी इस तरह की मिठाई आप तैयार कर सकते हो। अचानक आपके घर में कोई मेहमान आ जाए तो आप इस तरह की ये मिठाई बनाकर खिला सकते हो, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब मैंने ब्रेड के ऊपर हमारी रबड़ी भी डाल दी है और ऊपर से मैंने Dry food से गार्निश किया है। अगर आपके पास केसर रखा हो तो इसके ऊपर केसर तो बहुत अच्छा दिखता है। तो यहाँ पे ये हमारी इंस्टेंट वाली मिठाई खाने के लिए तैयार है। बिल्कुल जैसे रसमलाई होती ना दूध वाली, बिल्कुल उस तरह से ये वाली मिठाई लगती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नए वीडियो में।